पर फ्रेंड्स आज हम एक बहुत अच्छी वैकेंसी है, क्योंकि फ्रेंड्स ये वैकेंसी तो ऑनलाइन चल रही है काफ़ी दिनों से और बीच में ये थोड़ा सा फॉर्म इसका लास्ट डेट ख़त्म होने वाली थी, इसलिए वीडियो नहीं दिया था, मगर ये लास्ट डेट एक्सटेंड हुई है तो इसलिए इस फॉर्म को आप नहीं डाले हैं तो इस फॉर्म को डाल दें। टीचर से संबंधित है ये और काफ़ी अच्छी महत्वपूर्ण जॉब है। फॉर्म जो फी है इसके बारे में पता होना चाहिए आपको। प्रिंसिपल के लिए डालेंगे तो 2000 रुपये का फॉर्म होगा, पीजीटी के लिए डालेंगे तो 1500 का, और जो नॉन टीचिंग स्टाफ है उसके लिए 1000। तो ये फी स्ट्रक्चर। उसके बाद यहाँ पे बात कर लेते हैं फ्रेंड कि क्या एग्जाम कब होगा, मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा या हमारे चैनल के माध्यम से आपको अपडेट करा दिया जाएगा। तो चैनल को इसलिए चैनल को आपने अभी नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और यहाँ पे बात करेंगे फ्रेंड्स, जैसा कि कुछ चीज़ें हैं, हाँ पहले तो बात करेंगे कि कितनी पोस्ट हैं। यहाँ पे देख सकते हैं वैकेंसीज कितनी हैं। प्रिंसिपल के लिए 303 पद होंगे, पीजीटी के लिए 2266 यानी 2266 पद हैं, अकाउंटेंट के 361 पद हैं, और जो जेएसए यानी कि जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट होते हैं 759 पद होंगे, और लैब अटेंडेंट के होंगे 373, और 4062 पदों पर ये वैकेंसी निकाली गई है। प्रिंसिपल के लिए आप देख सकते हैं यूआर के लिए 125 होंगे, एससी के लिए 45, ओबीसी के लिए 81, ईडब्ल्यूएस 30। इसी हिसाब से आप देख सकते हैं किसके कितने पद हैं यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद जो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स यानी पीजीटी के लिए यहाँ पे बात की गई है, टोटल लगभग 2200 यहाँ पे ज्यादा पद हैं, 2200 से ज्यादा पद हैं, यहाँ पे देख सकते हैं 2266 पद निकाले गए हैं। पीजीटी के मैं बात कर रहा हूँ, 2266 पद है। और इसके बाद यहाँ पे जो अटेंडेंट के पद हैं, यहाँ पे सभी विषयों पे बात करेंगे। जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि post detail of level of pay scale होगी। प्रिंसिपल की जो पे लेवल होगी 12 होगी और 78,800 से 2,09,200 होगी। और जो पीजीटी की है 47,600 से 1,91,100 रुपए, और ये लेवल 8 की जॉब होगी। अकाउंटेंट की बात करें तो लेवल 6 की जॉब होगी, 35,400 से 1,12,400 होगी। और जेएसए की होगी जो लेवल 2 की जॉब 19,900 से 63,200। उसके बाद लैब अटेंडेंट की भी लेवल 1 की जॉब होगी 18,000 से 56,900। तो ये है किसकी कितनी पे स्केल है। यदि आपने English, Hindi, physics, chemistry, mathematics, economy, biology, history, geography, commerce और जो थर्ड लैंग्वेज हो कंप्यूटर साइंस, इनसे आपने आपका सब्जेक्ट है तो आप इस फॉर्म को डाल सकते हैं। और मोड ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में बात की गई है तो यहाँ पे OMR based होगा, पेन पेपर मोड होगा ये, और चॉइस ऑफ क्वेश्चन पेपर भी आप इसको चॉइस कर सकते हैं। एग्जाम पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे प्रिंसिपल का जो सब्जेक्ट है, जो टेस्ट होगा, एग्जाम पैटर्न है, सिलेबस है, ये आप देख सकते हैं। और component of the test basically 150 marks का रिटर्न होगा, पर्सनालिटी पीटी जो टेस्ट होगा 40 मार्क्स का होगा। और जो आपके रिटर्न में आएंगे वो पार्ट यानी बेसिकली 5 पार्ट में होगा। पहला पार्ट होगा रीजनिंग मैथ का 10 क्वेश्चन होंगे, जनरल अवेयरनेस के 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के होंगे, और लैंग्वेज एबिलिटी जो होगी Hindi general English होगी 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के। एकेडमिक होगा आपका 50 मार्क्स 50 क्वेश्चन होंगे, और 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के आपके एडमिनिस्ट्रेशन होगा, ठीक। एंड फाइनेंस होगा detail syllabus as a UPSTES जो आपकी वेबसाइट है, यहाँ पे आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। या आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना होगा, वहां पर भी इसका PDF दे दिया जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, टोटल 150 मार्क्स का होगा और जो 3 घंटे का ये एग्जाम होगा ये भी दिया गया है। उसके बाद पीजीटी के बारे में बात कर लेते हैं। पीजीटी का सिलेबस लगभग लगभग सेम है, 150 मार्क्स का ये भी होगा। यहाँ पे 4 पार्ट होंगे, 4 पार्ट कौन से होंगे, सॉरी 6 पार्ट होंगे। और पहले पार्ट में 10 क्वेश्चन वही होंगे जनरल अवेयरनेस के, रीजनिंग के होंगे 20 क्वेश्चन, नॉलेज ऑफ ICT 10 question होंगे 10 मार्क्स के, और टीचिंग एप्टीट्यूड होना चाहिए आपके पास 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स के, भी आपका चेक किया जाएगा, क्योंकि पीजीटी आप एक पोस्ट ग्रेजुएट टीचर यानी कि जो 9 से 12 तक आप यदि टीचर बनेंगे तो उसके लिए आपको इतनी योग्यता आपके अंदर तो चेक की जाएगी कि टीचिंग एप्टीट्यूड आपका चेक किया जाएगा। उसके बाद जो डोमेन नॉलेज होना चाहिए आपके पास अच्छी 80 मार्क्स का होगा, ये भी आपको हमारे चैनल के माध्यम से टेलीग्राम पर दे दिया जाएगा, ठीक है। ये जो टाइम ड्यूरेशन इसका 3 घंटा ये भी है और यहाँ पे 130 मार्क्स का ये हो जाएगा। उसके बाद जो आपका लैंग्वेज होगा अगला पार्ट 6, यहाँ पे 20 मार्क्स का ये होगा। टोटल हो गया ये भी 150 मार्क्स का एग्जाम होगा, ठीक है। उसके बाद अकाउंटेंट के बारे में बात कर लेते हैं। इसका सिलेबस 130 मार्क्स का है और इसमें 4 पार्ट में एग्जाम होगा, यानी प्रश्न पत्र एक ही होगा, 4 पार्ट में आपको देखने को मिलेगा एक प्रश्न पत्र। जैसा कि रीजनिंग होगा और ये 20 क्वेश्चन आएंगे रीजनिंग के, और मैथ के 30 क्वेश्चन होंगे, और लैंग्वेज के 20 क्वेश्चन होंगे, 20 क्वेश्चन आपके होंगे basic knowledge of computer operational, जैसे कि करंट अफेयर, कंप्यूटर नॉलेज, जैसे MS Word, MS Office, Excel, इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं अगला है पार्ट 5 है, जैसा कि आपको देखना 40 क्वेश्चन यहाँ पे हैं 40 मार्क्स के, सब्जेक्ट नॉलेज अकाउंटेंसी और जैसा कि टैक्सेशन, जैसा कि एक्सेल वगैरह इसमें आपको देखने को मिलेगा। टैक्सेशन से क्वेश्चन होंगे 40 मार्क्स के, टोटल यहाँ पे 130 होंगे, 130 मार्क्स के होंगे। और JSA यानी जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट का जो सिलेबस है, परीक्षा पैटर्न है, यहाँ पे भी 5 पार्ट होंगे एक प्रश्न पत्र का, 130 क्वेश्चन होंगे 130 मार्क्स के, और 2 घंटे आपको, सॉरी 2 घंटा 30 मिनट, यानी आपको टोटल 150 मिनट दिए जाएंगे। यहाँ पे 2.5 घंटे का एग्जाम होगा। और यहाँ पे रीजनिंग 20 क्वेश्चन होंगे, मैथ 20 क्वेश्चन होंगे, जनरल अवेयरनेस 30 क्वेश्चन होंगे। उसके बाद जो लैंग्वेज होगा आपका 30 मार्क्स का होगा, जिसमें इंग्लिश हिंदी आएगी, 15-15 दोनों ईच होंगे, 15 इंग्लिश होंगे और 15 हिंदी होगी। यहाँ पे बेसिक कंप्यूटर ऑफ जो कंप्यूटर से होंगे 30 क्वेश्चन होंगे, टोटल यहाँ पे 130 क्वेश्चन हो जाते हैं। और इसके बारे में हम आपको बता दें, टाइपिंग टेस्ट जो भी होगा आपका पर्सनल कंप्यूटर पे ही होगा, यानी पीसी पे होगा। और यहाँ पे 50 marks passing marks shall be 20, यानी कम से कम 50 मार्क्स से आपको 20 मार्क्स लाना ही पड़ेगा। और candidate based on the merit shall be called for stage second, जो कि टाइपिंग टेस्ट होगा, और 1:3 रेशियो का होगा। एक जो टाइपिंग के लिए बुलाए जाएंगे, एक पोस्ट पे 3 अभ्यर्थियों को बुलाए जाएंगे, इस हिसाब से आपको बुलाया जाएगा। लैब अटेंडेंट का 120 मार्क्स का होगा, ये सिलेबस आप देख सकते हैं, जिसमें रीजनिंग के 15 क्वेश्चन होंगे, इसका टोटल 120 होगा और 2.5 घंटे का ये एग्जाम होगा। जनरल अवेयरनेस के 15 क्वेश्चन होंगे और जो आपका हिंदी और जो लैंग्वेज है 15-15 क्वेश्चन 30 होंगे, यानी 15 इंग्लिश 15 हिंदी। उसके बाद सब्जेक्ट स्पेसिफिक नॉलेज होना चाहिए, जिस सब्जेक्ट यानी कि लैब अटेंडेंट्स, तो इसके बारे में आपको लैब के बारे से, इसके सब्जेक्ट के बारे से आपको 60 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जाम हॉल में, ठीक है। तो टोटल 120 क्वेश्चन होंगे और 2.5 घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा। यहाँ पे माइनस मार्किंग का भी प्रावधान है, क्या है 0.25। सिलेबस ऑफ एग्जामिनेशन, तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है और हमारे चैनल के माध्यम से भी आपको सिलेबस दे दिया गया है, वहां पर जाके आप डिटेल सिलेबस वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। बेसिकली ये मुझे लगता है आपको मोटी मोटा सभी विषयों पर जानकारी दे दी गई है, कितनी पोस्ट है, कैसा सिलेबस है, क्या एग्जाम पैटर्न है और किसका कितनी सैलरी मिलेगी, और हाँ कौन से अभ्यर्थी क्वालिफिकेशन के बारे में हम बात कर लेते हैं। प्रिंसिपल के लिए क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं कि जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन बेसिकली मैं बात करूंगा, age limit not exceed 50 years, यानी 50 साल से ज्यादा नहीं होना चाहिए। एज रिलैक्सेशन जो भी as per government of India उसके अकॉर्डिंग दिया जाएगा। आप देख सकते हैं SC ST OBC and other category जो भी है एप्लीकेबल यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। जैसा कि SC ST OBC को SC ST को 5 इयर्स, OBC को 3 इयर्स दिया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट में, इस हिसाब से आप देख सकते हैं। और जो एकेडमिक है master degree from recognised university होना चाहिए, बीएड डिग्री भी आपके पास होनी चाहिए प्रिंसिपल के लिए। एक्सपीरियंस की बात कर लें, जो कि बी में देखिए ए भी होना चाहिए आपके पास, बी भी होना चाहिए। इसके बाद बी में दिया गया है कि person having 12 years of combine जो एक्सपीरियंस होना चाहिए बेसिकली, जैसा पीजीटी टीजीटी प्रिंसिपल के रूप में मिनिमम 4 ईयर और पीजीटी अबव इससे ऊपर का होना चाहिए। और डिजायरेबल में दिया गया experience of working in a fully residential school, ये एक्सपीरियंस आपको दिया गया है। प्रोफिशिएंसी इन इंग्लिश, इंग्लिश में आप प्रोफिशिएंट हो, हिंदी रेजिडेंशियल लैंग्वेज आपके पास होनी चाहिए, वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद पीजीटी के बारे में बात कर लेते हैं, 40 साल तक इस फॉर्म को डाल सकते हैं आप, और जैसा कि एज रिलैक्सेशन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग उसको आपको मिलेगा। इनिशियल क्वालिफिकेशन इसके बारे में बात कर लेते हैं कि पोस्ट ग्रेजुएट जो डिग्री है आपके पास ये होना चाहिए। उसके बाद जो सब्जेक्ट है ये तो मास्टर डिग्री में भी आपके पास इंग्लिश या हिंदी होना चाहिए, फिजिक्स जिस सब्जेक्ट से डालें लास्ट ईयर में आपके पास ये चीज होना चाहिए। इससे आप कॉम्बिनेशन चलता है बेसिकली इसमें। Master degree in any subject other than the subject mentioned above will not be considered eligible, तो ये चीज देख सकते हैं आप, और इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। और यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कि पीजीटी कंप्यूटर साइंस के बारे में, तो एमएससी कंप्यूटर साइंस होना चाहिए। और हाँ, यहाँ पे एक चीज मैंने और नहीं बताई, पार्ट बी में BEd degree in case of integrated 4 year degree, ठीक है, बीएड भी आपके पास होना चाहिए, क्योंकि ए और बी दोनों पार्ट में आपको आपके पास जरूरी है। देखिए पार्ट ए यदि आपके पास है और पार्ट बी बीएड डिग्री भी होनी चाहिए। पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए आपके पास होना चाहिए, एमसीए किया हो मास्टर डिग्री कंप्यूटर साइंस से होनी चाहिए, या एमई या एमटेक होना चाहिए कंप्यूटर साइंस से या IT से होना चाहिए। ये भी आपके पास 40 साल से ज्यादा एज नहीं होनी चाहिए। अकाउंटेंट के बारे में बात करें, degree of commerce from the recognised graduation होना चाहिए कॉमर्स से, और ये भी 30 वर्ष से ज्यादा अकाउंटेंट के लिए एज का प्रावधान नहीं, यानी 30 साल के हैं तो इस फॉर्म को आप डाल सकते हैं। SC ST category के अभ्यर्थी हैं तो 35 साल तक, ओबीसी के 33 साल तक इस फॉर्म को डाल सकते हैं। जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट के बारे में 30 वर्ष के अभ्यर्थी इस फॉर्म को डाल सकते हैं। और यहाँ पे सीनियर सेकेंडरी सर्टिफिकेट यानी कि आप नॉर्मल 12th पास कैंडिडेट इस फॉर्म को डाल सकते हैं।
यहाँ आप देख सकते हैं। उसके बाद आपके पास टाइपिंग टेस्ट भी होना चाहिए, जैसे इंग्लिश में यहाँ पे दिया गया 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट होना चाहिए आपके पास टाइपिंग। लैब अटेंडेंट के बारे में 10th पास होना चाहिए और उसके बाद 12th class with science stream हो तो बहुत अच्छी बात है, तो ये इस फॉर्म को डाल सकते हैं। यहाँ पर भी आप 30 वर्ष से कम है तो इस फॉर्म को आप डाल सकते हैं। यहाँ पे जो एज रिलैक्सेशन दिया गया है शेड्यूल कास्ट के लिए 5 ईयर्स, ओबीसी के लिए 3 ईयर्स और women all category only if apply for PGT 10 years दिया गया उनको एज, ठीक है, एज रिलैक्सेशन। ये पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी है। और भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से अवश्य जुड़े हैं, ठीक है, वहां पे आपको सभी प्रकार की जानकारी दी जाएगी। और वीडियो लाइक करके साझा कर दें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इसी तरह की सभी गवर्नमेंट जॉब से जानकारी आपको हमारे चैनल से प्रोवाइड की जाती है। वीडियो को लाइक करना ना भूलें क्योंकि मुझे मोटिवेशन मिलता है फ्रेंड्स। और भी जानकारी के लिए बने रहें। Thanks for watching. जय हिंद।